गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता है कि हमारा जो हिंदी का सिलेबस है वो कंप्लीट हो चुका है और मैंने आपका रिवीजन भी करवा दिया था। और अब मैं आपको जो पेपर का स्टाइल है वो बताऊंगी कि कैसे आपको आना है। जैसे हमारे टोटल मार्क्स होंगे फोर्टी और घ भाग क में आएगा व्यवहारिक व्याकरण। तो जैसे ये लिखा हुआ है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची शब्द है? तो आपने जहाँ पे टिक लगा देनी है कर, कर को बोलते हैं है हाथ, ठीक है। तो आगे है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द गगन का समान अर्थी है? मतलब कि गगन को और क्या बोल सकते हैं, आकाश, ठीक है बेटा। ये स्टेटमेंट आपने ध्यान से पढ़नी है ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए कि पूछा क्या गया है और हमने क्या आंसर देना है इसका। आगे है, निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द चुनो। जे है राखियाँ, ठीक है। साउंड एक जैसी है लेकिन स्पेलिंग में आपको ये वाला देखना होगा कि कौन सा स्पेलिंग ठीक है। आगे है, निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द को चुनो। जैसे शक्तिशाली ये भी है, ये भी है, ये भी है, लेकिन जो करेक्ट वर्ड है शुद्ध है ये है शक्तिशाली। आगे है, निम्नलिखित शब्दों में से संज्ञा शब्द चुनो। संज्ञा मतलब नाम होता है किसी चीज़ का, जैसे सिंधु है, जब है, डट कर, देकर, तो या ये नाम नहीं ना, तो नाम कौन सा है, ए वाला, ठीक है। आगे है, निम्नलिखित शब्दों में से गर्मी शब्द कौन सी संज्ञा है? मतलब ये मतलब कौन सी संज्ञा है आपने लिखना, मतलब गर्मी को देख नहीं सकते हम, फील कर सकते हैं ना, तो आपने भाववाचक संज्ञा लिखनी है। आगे है, डैश कन्हैया, डैश कन्हैया नगर स्टेशन से अधिकारी ने डैश आने की सूचना पहले ही दे दी थी। पाठ के आधार पर रिक्त स्थान में उचित सर्वनाम भरना है, ठीक है। तो आपने लिखना उन्हें कन्हैया नगर स्टेशन से अधिकारियों ने हमारे आने की सूचना पहले ही दे दी थी, बी वाला। आगे है, डैश आपको गाड़ी में बैठा कर आता हूँ। पाठ के आधार पर रिक्त स्थान जो है उचित सर्वनाम भरना है इसमें, तो यहाँ पे आपने लिखना है मैं, मैं आपको गाड़ी में बैठाकर आता हूँ, ठीक है। आगे है, आज हम सभी मेट्रो रेल के द्वारा जाएंगे। तो ये जो है वाक्य में जो ये अंडरलाइन किया हुआ है उसमें कौन सा कारक है, तो आपने करण कारक बोलना है, ठीक है। इसके आगे है हमारा नेक्स्ट, देखते हैं क्या पूछा गया है। जो भी है आपने स्टेटमेंट अच्छी तरह से पढ़ लेनी है कि पूछा हमें क्या गया है, उसी के अकॉर्डिंगली आपने आंसर देने बड़े ध्यान से, ठीक है। आगे है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द पेड़ का, पेड़ का विशेषण है? मतलब पेड़ को रंग बिरंगी नहीं बोलेंगे, नुकीली नहीं बोलेंगे, ये सभी नहीं बोलेंगे, आपने बोला हरे बड़े, ठीक है।
हरे भरे पेड़, ठीक है, रंग बिरंगे, नुकीले, ये सब भी नहीं, हरे भरे पेड़, ठीक है। आगे है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द क्रिया है, मतलब कौन सा शब्द क्रिया है वो देखना है। फिर घोड़े को बाबा या रोका, रोकना एक क्रिया है, ठीक है। आगे है कौन सा शब्द शेरनी, शेर का स्त्री लिंग है, तो आपने शेरनी लिखना है, स्पेलिंग भी देख लेने कौन सा है। तो आगे है कौन सा शब्द खेल का बहुवचन रूप है, खेलों। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सहयोग का विपरीत है, विपरीत बताना, ऑपोजिट वर्ड, असहयोग, असहयोग, ठीक है। आगे है निम्नलिखित विकल्पों में से परिवार शब्द का विशेषण क्या है, पारिवारिक, परिवार का पारिवारिक, यहाँ पे पारिवारिक लिखा है, ये पारिवारिक, ठीक है। आगे है निम्नलिखित शब्दों में से कभी ना थकने वाला का अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या होगा, आपने बोलना है अथक। आगे है निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा शब्द भूतकाल से संबंधित है, जैसे ये बाबा ने घोड़े को रोका, बाबा घोड़ा रोकेंगे, बाबा घोड़ा रोक रहा है, बाबा घोड़ा रोकेंगे। तो बाबा ने घोड़ा रोका मतलब बीती बात है ये वाली भूतकाल, ठीक है। निम्नलिखित विकल्पों में से धीरा जूते पॉलिश करता था वाक्य का कर्मवाच्य क्या है, तो आपने लिखना है धीरा, धीरा द्वारा जूते पॉलिश किया जाते थे, किए जाते हैं, ठीक है। धीरे के द्वारा जूते पॉलिश हो रहे हैं, धीरे द्वारा जूते पॉलिश कर रही है, ये तीनों नहीं आएंगे, ये वाला आएगा ए। आगे है निम्नलिखित शब्दों में से डैश तुमने ठीक पहचाना वाक्य में से उचित विस्मयादिबोधक शब्द, अ, चुनकर लिखें। आपने बोलना हाँ, हाँ तुमने ठीक पहचाना, ठीक है। इसके बाद है हमारा निम्नलिखित शब्दों में से उचित विराम चिन्ह लगे वाक्यों को चुने। जैसे किशोर ने मुस्कुराते हुए कहा, कोमा इनवर्टेड कोमा शुरू, वह देखिए महामंत्री, फिर यहाँ पे पूर्ण विराम और ये इनवर्टेड कोमा जो है, तो ये वाला ठीक है, ठीक है। आगे भी लिखे हुए हैं लेकिन ये वाला परफेक्ट है। इसके बाद हमारा आएगा नेक्स्ट, जैसे निम्नलिखित किस शब्द में र रेफ का प्रयोग किया? बेटा मैंने आपको पहले भी बताया, जो ऊपर र होता है ना उसको र रेफ बोलते हैं, तो धर्म पे बड़ा हुआ है, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों में से वह उधर बैठी है वाक्य में से क्रिया विशेषण चुनकर लिखना है। क्रिया कौन सी कर रही है, वो खेल रही है, नाच रही है, गा रही है, क्या कर रही है, वो बैठी है ना, तो इसका मतलब है यहाँ पे बैठी क्रिया है। आगे हमारा ख भाग आएगा। जैसे प्राचीन भारत में सबसे शक्तिशाली राज्य कौन सा था? आपने बोलना मगध। आगे है राष्ट्रीय खेलों में कहाँ की टीम दिल्ली आई थी? पंजाब की। अंडों में से, अंडों से बच्चे किस दिन निकले? बारहवें। नीलू ने किस आयु में मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की? चौदह साल में। लाल बत्ती चौक पर बच्चा क्या बेच रहा था? गुब्बारे। शेरशाह सूरी ने किस कवि का उपहास उड़ाया था? जायसी का। ठीक है बेटा। और किस धरती किस से सुलझती है? लू से। गोताखोर सिंधु में डुबकियां क्यों लगाते हैं? मोतियों के लिए। ठीक है, आगे है हमारा, ये पहले पेज सेट कर लेते हैं ताकि अच्छी तरह से आपको समझ आ जाए। जैसे ये है, निम्नलिखित में से हिम्मत शब्द का क्या अर्थ है? हौसला। आगे है, निम्नलिखित में से दूत शब्द का क्या अर्थ है? संदेश आदि पहुंचाने वाला। निम्नलिखित शब्द में अस्त शब्द का क्या अर्थ है? आसित हड्डी। ठीक है, आगे है, निम्नलिखित में से चेष्टा शब्द का क्या अर्थ है? चेष्टा मतलब प्रेरणा, जबर, कोशिश या जद्दोजहद, कोशिश। निम्नलिखित में से समाभाव शब्द का अर्थ क्या है? समय की कमी, समय का भाव, समय की कमी होना, समय ही समय होना, बराबर का समय, समा का भाव। आगे आपको दिया जाएगा, नीचे दिए गए पद्यांश को पढ़कर बहुविकल्पी प्रश्नों का उत्तर देना। जैसे आपको पोइम में से कोई भी, ये नहीं कि यही आना, ये स्टाइल है बेटा, तो पोइम में से कोई जितनी पोइम है उसमें से कोई भी पैरा आपको आ जाएगा। जैसे कहीं राखियाँ हैं चमक है कहीं पर, कहीं बूंदे हैं पुष्प प्यारे खिले हैं, ये आई है राखी सुहाई है पूर्णी, बधाई बधाई उन्हें जिनको भाई मिले हैं। तो यहाँ पे है डैश का त्योहार है, किसका है? राखी का। सुंदर सुंदर क्या चमक रही है? राखियाँ। ठीक है, किसके कारण पूर्णमासी बहुत सुंदर लग रही है? भाई के कारण। कहीं डैश की बूंदें चमक रही है? वर्षा की।
कहीं सुंदर सुंदर क्या खिले हैं? फूल, ठीक है। इस तरह बेटा ये आपका जो स्टाइल है पेपर का वो भी मैंने बता दिया कि कैसे आना है, ठीक है। अब आपको मैं फिल करना बताऊंगी कि आपने पेपर फिल कैसे करना है। जैसे आपको ये यहाँ पे दिया हुआ है फोर्टी वन से लेके फोर्टी, मान लो कि आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका ऑप्शन है सी, तो आपने फर्स्ट को ध्यान से देखकर यहाँ पे सी को अच्छी तरह से सर्कल कर देना, पूरा फिल करना है। आपने इस तरह से नहीं करना है, ये नहीं करना, ये नहीं करना, ये वाला करेक्ट करना है, ठीक है। आगे है मतलब सेकंड क्वेश्चन, मान लो कि आपका आता है ए, तो आपने ए को अच्छी तरह से कर लेना है, ठीक है बेटा। इस तरह से ये आपका आएगा स्टाइल, ठीक है डियर स्टूडेंट। तो मेरा सारा सिलेबस भी कवर हो गया, मैंने आपको ये भी बता दिया कि पेपर किस स्टाइल से आना है और पेपर फिल कैसे करना है ओ एम आर सीट पे। तो इस तरह फिर आपका पूरी अच्छी तरह से तैयारी हो गई है। I hope कि आप फोर्टी में से फोर्टी नंबर ही लोगे। ध्यान से पढ़ना और टेक केयर।